तो बहुत बहुत स्वागत है मेरे जितने भी देश के defence aspirant. आज का ये वीडियो बिल्कुल उन सभी बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है जो डिफेंस एग्जाम की तैयारी करते हैं। वैसे तो आजकल डिफेंस एग्जाम और डिफेंस एंट्रीज के बारे में बच्चों को काफ़ी अवेयरनेस मिलने लगी है और बच्चे अवेयर भी रहने लगे हैं, लेकिन आज जिस वीडियो के टॉपिक पर मैं बात करने चल रहा हूँ इसके विषय में बहुत सारे defence aspirant को क्लैरिटी नहीं है और वो हमेशा कन्फ्यूज रहते हैं। तो बिना किसी देरी के मैं स्पेशल वीडियो बिल्कुल आपके लिए शुरू करता हूँ। आज के इस वीडियो में हम Military, Paramilitary और CAPF Central Armed Police Force के डिफरेंसेस को जानेंगे। या तो एस्पिरेंट को इनके बीच के डिफरेंस नहीं पता होता है, अगर पता भी होता है तो अधूरा और गलत बच्चे जानते हैं। तो चलिए जानते हैं Military, Paramilitary और Central Armed Police Forces में डिफरेंसेस क्या हैं। कई बार लोग Military को Paramilitary समझ लेते हैं और Paramilitary को Military समझ लेते हैं। तो वास्तव में सेना, अर्धसैनिक बल और Central Armed Police Forces के बीच का, केंद्रीय सशस्त्र पुलिस फोर्स के बीच का डिफरेंस क्या है, इसको समझना गहराई से बहुत ज़रूरी है। मोटे मोटे तौर पे समझें, रक्षा बल जिन्हें सेना कहा जाता है, देश में सेना मतलब आर्मी, नेवी, एयरफोर्स और साथ ही साथ केंद्रीय सशस्त्र पुलिस फोर्स, that means जिसको आप Central Armed Police Force कहते हैं, मतलब BSF, CRPF, ITBP, CISF, SSB, ये शामिल है। और वहीं जब Paramilitary फोर्स की जब हम बात करते हैं तो इसके अंतर्गत आपका Assam Rifles, इसके अंतर्गत NSG National Security Guard, Special Frontier Forces हो गई, that mean SSF आपका हो गया। तो इन बल को शामिल किया गया है। प्रत्येक बल को इंडिपेंडेंटली जो है रेगुलेट किया जाता है। सभी फोर्स का अपना बजट होता है और बजट के अनुसार फोर्स को डेवलप किया जाता है और उन्हें बेहतर किया जाता है। चलिए इस बात को डिटेल में समझते हैं। किसी भी देश के लिए बाहरी खतरे जो हैं उससे निपटने के लिए जो हमारी फोर्सेस होती हैं उनको जो है Military फोर्स कहा जाता है और इन्हीं का इस्तेमाल होता है। ठीक इसी तरह हमारे पास भी अपनी military forces ऑब्वियसली एक ऑर्गेनाइजेशन की तरह काम करती है जो बिल्कुल हमारे देश को जो बाहरी देश से खतरा है उससे हमें सुरक्षित करने को कोशिश करते हैं और उनको उसी से बचाना इनका टास्क होता है। अब ऑब्वियसली जब हमारे देश की सुरक्षा की बात आती है तो हमारी पूरी arm forces, that mean army भी, नेवी भी और एयरफोर्स भी आती है। Indian arm forces हमारी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आती है और वही इनको रेगुलेट करते हैं। वार टाइम में हमारी आर्म फोर्सेज ही एक्टिवली पार्टिसिपेट करती हैं, that mean बाह्य आक्रमणों के लिए हमेशा हमारी आर्म फोर्सेज ही जाती हैं। यहाँ तक आपको क्लियर हुआ? Now come to next. अब बारी है CAPF की, मतलब Central Armed Police Force या या केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल, that mean इनके अंतर्गत ये जो CAPF है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर जो है सर्व होती है, उन्हीं के अंडर ये गवर्न की जाती है। वैसे तो CPF का मेन रोल जो होता है कंट्री को इंटरनल थ्रेट से बचाना, मतलब अंदरूनी जो भी समस्या है उनसे सुरक्षित करने के लिए हमारी Central Armed Police Force को ईजाद किया गया, जिसको आप BSF, CRPF, ITBP, SSB और जो है CISF के रूप में पहचानते हैं, CRPF के रूप में पहचानते हैं। वार टाइम के दौरान Indian Army के साथ साथ ये मिलकर काम भी करते हैं। CPF में जैसे कि CRPF, BSF, ITBP, SSB और CISF शामिल है। CRPF का काम होता है इंटरनल सिक्योरिटी ड्यूटीज़ करना और साथ ही साथ साथ ही साथ एंटी नक्सल ऑपरेशंस जो होते हैं, that mean naxalite जितने भी हमारे देश के अंतर्गत हैं, जिन जिन जिलों में हैं, जिन राज्यों में हैं, उनके खिलाफ जो ऑपरेशन के लिए फौज हम इस्तेमाल करते हैं उसका नाम है CRPF.
Central Reserve Police Force. ठीक है, साथ ही साथ हम इसके बाद अगले स्टेप पे आते हैं। तो जब हम BSF के रोल की बात करते हैं तो इनका मेन रोल होता है इंडो पाक और इंडो बांग्लादेश बॉर्डर पर पीस टाइम में सुरक्षा करना। वहीं SSB की बात करें, Sashastra Seema Bal की, तो इंडो नेपाल और इंडो भूटान बॉर्डर की ये सुरक्षा करते हैं, ये भी पीस टाइम पे ही रहते हैं। वहीं ITBP की बात करें, ITBP Indo Tibet border police force, जैसा आप जानते हैं इंडो चाइना बॉर्डर पर ये ड्यूटी देते हैं और इनका काम वही है पीस टाइम पे वहाँ सुरक्षा को मॉनिटर करना, देखना, उसकी रख रखाव को करना एक तरीके से। CISF यानी Central Industrial Security Force, इसका काम सेंट्रल गवर्नमेंट की जितनी भी बिल्डिंग है, कॉम्प्लेक्सेस हैं, पीएसक्यूज हैं, उनको सुरक्षा करना, उनको मेंटेन करना होता है। CAPF Central Armed Police Force, केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल जो हमारा है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंतर्गत आता है। चूंकि यह गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है तो इसका नेतृत्व एक आईपीएस अधिकारी करता है। एक CAPF cadre officer officially assistant director general of police के पोस्ट तक ही प्रमोट हो सकता है। मेन जो हमारा डायरेक्टर जनरल होता है पोस्ट, वो आईपीएस के लिए जो है वो रिजर्व माना जाता है। अब बात करते हैं Paramilitary forces के। Paramilitary forces ध्यान रखिएगा कि है ये आपकी जो है Central Armed Police Force, लेकिन इसको टेक ओवर करता है टॉप पोजीशन पे एक IPS officer, that mean civil officers जो हमारे हैं वो इसको मॉनिटर करते हैं। बट लेकिन हम बात जब Paramilitary forces की करते हैं, यही डिफरेंस समझिएगा, जब बात हम Paramilitary forces की करते हैं तो डेफिनेशन के अकॉर्डिंग Paramilitary फोर्स वो फोर्स है जो Military ऑफिसर्स के द्वारा कमांड और मैनेज की जाती है। दैट मीन ये फोर्स जो पूरी की पूरी है वो जो हमारे Military ऑफिसर्स हैं, दैट मीन हमारे आर्म फोर्सेस के जो ऑफिसर्स हैं वो उसको कमांड करते हैं और मॉनिटर करते हैं। और ये force ministry of home affairs के अंडर ही ऑपरेट की जाती है। और इस डेफिनेशन के according Assam rifle, national security guard या SSF इसमें शामिल है। मगर मैं इन सब बातों को समराइज करके आपको बताऊंगा कि Military forces को मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा लीड या मैनेज किया जाता है। वहीं Paramilitary forces में डिफेंस ऑफिसर हेड तो होते हैं, पर ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंतर्गत काम करती है और CPF को एक आईपीएस ऑफिसर लीड करता है। लेकिन वही जैसे मैंने आपको बताया कि Paramilitary, तो Paramilitary को जो है हमारे Indian army फोर्सेस के ऑफिसर ही लीड करते हैं, कमांड करते हैं और गाइड करते हैं। तो ये बेसिक डिफरेंस हो गया आपके लिए मोटा मोटा। Military that mean arm forces, जिसमें आपका आर्मी नेवी एयरफोर्स के रोल को क्लियर हो गए कि बाह्य आक्रमणों से सुरक्षा के लिए, CAPF Central Armed Police Force का रोल क्लियर हो गया कि भाई जो है BSF किस रोल पे है, CRPF किस रोल पे है, ITBP किस रोल पे है, SSB किस रोल पे है और CISF किस रोल पे है। वहीं जब हमने जो है Paramilitary फोर्स की बात की Central Armed Police Force के बाद, तो उसमें भी हमने फोर्सेस देखा कि असम राइफल का क्या रोल है, NSG का क्या रोल है और हमारे SSF का क्या रोल है। इसको प्रॉपर ढंग से आप समझ पाए होंगे। और एग्जैक्टली मैं यही कहना चाहता हूँ, वो Military हो, वो Central Armed Police Force केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल हो या Paramilitary forces हो, इन सब की एक बेहतर तैयारी इस देश में सेंट्रलाइज कहीं है तो केवल Major Kalshi Classes में है। तो वाकई में अगर आपका सपना है आर्म फोर्सेस में हिस्सा बनने का, आपका सपना है Central armed police force का हिस्सा बनने का, आपका सपना है Paramilitary फोर्स का हिस्सा बनने का। That mean army navy air force में आप कमीशन नॉन कमीशन जाना चाहते हैं। Central arm police force that mean आप जो है BSF, CRPF, ITBP, SSB और CISF में आप सफलता चाहते हैं और साथ ही साथ आप nda का, Assam Rifles का और एसएसएफ का हिस्सा बनना चाहते हैं, तो आप हिस्सा बनिए Major Kalshi Classes का, क्योंकि इकलौती एकेडमी है जो बेहतरीन ट्रेनिंग दे करके आपको बिल्कुल इन सारे के सारे जो आपके सपने हैं फौज को ज्वाइन करने का, Military, Paramilitary और जो है Central Armed Police Force को, वो सपना पूरा हम करते हैं। ऑफलाइन ज़बरदस्त बैचेस चलती हैं, हर चीज़ का सेपरेट तैयारी है, सेपरेट बैच है, सेपरेट सिस्टम है। ऑनलाइन भी ज़बरदस्त तैयारी कराते हैं और साथ ही बेहतरीन यूट्यूब चैनल्स बनाए हैं आपके स्पेशल गाइडेंस के लिए। और हर दृष्टिकोण से एक ही उद्देश्य है कि अगर आपका फौज सपना है तो सपना पूरा करेगा Major Kalshi Classes। तो वाकई में अगर आपका सपना है Military, Paramilitary और Central Armed Police Force का हिस्सा बनने का, तो हिस्सा बनिए Major Kalshi Classes का। बिल्कुल उठाइए फ़ोन, करिए कॉल हमें nine six nine six double three double zero double three पर और बिल्कुल हर तरह की बैच से रिलेटेड डिटेल को समझें और हमारे साथ जुड़ करके अपना सपना जल्द से जल्द पूरा करें। Thank you so much, wish you good luck. जय हिंद, जय भारत।